अब बॉर्णिंग स्टुडेंट्स आज नहीं वीडियो लिग आया हूं और यह वीडियो क्लास्में के सिस्टी का चैप्टर नंबर 3 है अगर आप देखें को यह जैप्टर जो है उनने जो गर्फी से लिया है फिर से आपको बगा दें या जो अगर आख नंबर 3 जो की चैप्टर जो गर्फी से लिया गया है चैप्टर का नाम है ड्रेविच जो की एक नया चैप्टर है और इस नहे चैक्टर में उन लोग जो है आज इतने पॉइंट को डिस्क्रशन करने जा रहे हैं इससे मैं आप सो बता दूँ याज उन लोग जो है क्लास 9 की SST का चैक्टर नूबर 3 जिस चैक्टर का नाम है ड्रेश जो चैक्टर जोगर कुछ सी लिया गया है और चैक्टर प्रेश के बारे में याने कि रिवर सिस्टम के बारे में आज यहां पर पढ़ने जाने हैं इंडिया में कौन हों से रिवर सिस्टम काम करते हैं इन रिवर सिस्टम को हम लोग जो है बहुत ही विश्तार में जाते जाने जाने हैं तो चलिए, सब्सक्राइब में देखते हैं कि कौन भूंसे प्वाइट्स पर आज की वीडियो में अफ्लोग डिसकेशन करेंगे पैना कोईट है अमरा इंट्रोडक्शन जाने के लिए तबने पेले में आपकर देशन करें समझेंगे करेंगे दोनों बेरीन preserving सिस्टम में आप देखेंगे, इमाले प्रमुख लिवर के बारे में और प्रेस ध्रणर भर's के बारे में तो दो प्र 250 सिस्टम समझेए एक इमाले का डेमिस सिस्टम और दुफा जो है पैंसल अधिवर का डेमिस सिस्टम जिसे आप प्राइग नगियां के नाम देते हैं अधिया को परेंदे इन पजल के प्राइग सिस्टम लगातार पड़ेंगे पहला है इंडर् सिस्टम जिसे सिंदुका रिवर सिस्टम जिस्टम कहते हैं दूसरा है गन्हा रिवर सिस्टम और आप है ब्रहखोत्रा रिवर सिस्टम इस तिनों में हम उनके ओरीजियन को जानेंगे उनकी उतपत्री थैए को जाने में, उनकी लमबाई चौडाई हम देंगे तो यह जो टर्म ड्रेनेश है यह रिवर सिस्टम को बताता है याने कि ड्रेनेश का मत्तब होता है रिवर सिस्टम विजासिता मैंने आपको बताया कि यह जो ड्रेनेश है इस ड्रेनेश का मत्तब होता है आप देखेंगे तो यह ड्रेनेश का मत्तब होता है रिवर सिस्टम यानि कि नदी के पूरे सिस्टम को हम लोग जो है ट्रेनिश का नाम देते हैं अगर आप भारत का फिजिकल मैप देगें तो फिजिकल मैप में आपको इसमाल स्ट्रीम यानि छोटी-छोटी धारा हैं एक दूसरे के डायरेक्शन में जाती में दिखाई पड़ेंगी या आप देखेंगे तो कुछ ऐसी वाटर बॉडी दिखाई पड़ेंगी जो एक स्वोड से निखनेंगी और दूसरे सिर्व में यानि किसी सागर या महसागर में जाता समा जाएंगी आगे आपको एक ऐसा एरिया दिखाई पड़ेगा जो ड्रेन सिस्टम जाने की तरे या ड्रेन वाइसिंपल लिवर जैने किसी एक निश्चित नजी के द्वारा जो एक ड्रेन दिखाई पड़ेंगे उसे हम ड्रेने बेसिन का नाम देते हैं जी से 現在 नाम देते हैं इस प्रिकार तरह पाइसा सिस्टम जो है की आपको दिखाई ठाएंगा जो दोनों को अलब कर दे और अधाई प्रिकार में जो यहने पहले क्यों को शिरू करते हैं पहले ह לה्नाना ड्रेमेर सिट्डमीप में अगर रेने सिस्टम की बात करें, तो ड्रेमेर सीच्टम में मुख्यतार तो ड्रेमेर सिस्टम होता है पहला है लिमालय लिवर और दूसरा है पहल से दो चीज़े निकल कराती है यहांनि कि आपको ट्रेदिश्टम होता है एक हो गया आपके Himalayan River का ड्रेनिं Carla और ढूछ रह और पार कि टिए है आपको टो क्रिकार से आपका दर्रेलिस्टम वर्करता है पहला है ईमाले बिवर का ड्रेनिं जिस्टम और दुसरा है 퍼asses कह데ो फो 6 गहारा ra हैं तो यहां पर साइकु प्राफट उनिट देने के हमाले और 25 विवर्व हैं तो यह दोनों एक दूसरे से काफी अलग है अग्जत प्रस्फने आता है कि वाई हमाले में बर्वाज़ों विट वह तो जाते हैं तो जो है निमाले नभिवत कि अग्यान में पिछी तो यह नभिख दो है अगर दो प्रहु नभिखने आँगी न्भिख data сим्णत ku अगर तो परहुक्त कि लगैसे निकलने वाले नभिख स्क्नेइशst बात करें तो सिल्लुवर ब्रह्ममुत्रा है जो आपके उत्तर के परवती शित्रों से निकलती है और बड़े खटों से होती में आगे बढ़ती हैं इसके अलामा अगर आप देए तो यह कई प्रकार की एक्टिविटीज करती हैं जिसमें इरोशिजल एक्टिविटीज यानि क्यें गटा जो रहे जो किन्तरी आपस्टी का क्यटा वतार है आपो यह ने बटाया नदियों की तीन अफ़्षा एह वस्था सबस्टा यानिकि नदी जब अपने युगा आवकर में tan में में पर्वतों से निकलती है तो बहुत तेजी से उचाई सीवी की तरफ भातायती है आगे की तरफ पड़ती है और जब जीजनली अपने प्रिंद्धा वस्ता में दिरे दिरे कौनती है तो वो जो है बहुत सारा नाम यानिकी जो आपने साथ मुझे बाखा कर दे जाती है उस दि और लामा, बाग के दरान का विर्मान करती है और तुस तो ऐसी नउतिया है जो डेलिको साहल में निर्मान करती है remain करत्य है अब आप जानेगे डेलिका चाहर नजीयों के द्वारा बनाइए जो त्रिबूजाकर रस्त राज terti होगी है इसे हम देश्ता का नाम हिते हैं ये यह जो है वो डेलिता कहलाता है और यह अधिक जो है नदियों के बारा बनाई जाती है बहुत सारे अगर आप देखें तो बहुत अधित मांस्टा में जो आपको प्राइजियों की नदिया होती हैं उन्हें हम सीजनल लिवर कहते हैं तो कि वो वर्षा की मांस्टरा पर मिलग करते हैं और आपको पता है कि गर्भियों में कुछ ऐसी नदियां है जो सूप जाती है इसलिए जो प्राइजियों भी नदियां अंसर होती है उन्हें सीजनल लिवर कहा जाता है चलिए आगे में जो प्रसे हैं इंपॉर्टिंट विवर एंडेयर रिपोटरी याने की प्र जानते हैं सबसे पहले निमाले से निकल नदियों के बारे में पढ़ेंगे सिंदु नदी है गंजा नदी है और प्रभु कुद्रा है इन तीन सिस्टम पाज पढ़ेंगे और यह जो नदियां है यह बहुत दंवी नदिया हैं अगर आप देखें तो यह काई साली सहायब नदी का सिस्टम के बारे में जाते हैं यह जो नदी है जिसे आप सिंदु नदी कहते हैं यह तिब्वक से निकलती है माहत्रोगत बेर्जे होती हुई आगे बढ़ती है पच्छिन की तरह बैठती हुई ये भारत में लदाख में जम्मू काच्टे थे लदाख में पहुंस्ती है अगर आप देखें तो ये एक पिचल सेक्ट बनाती है एक गौर्ण सालिमान करती है और इसी कई सारी स कश्रीब से जोड़ती है इसके अलामा अगर इंडर्ट की बात करें तो ये बतीस्तान गिल गिल इंसे होती हुई अटाप परवत तक पहुंस्ती है साथी साथ जो सतलग है व्यास है रावी है चेनाव है धेलब है ये भी युरैं को मिठान पोर्ट होगी पाकिस्तान में प परवत में कराची की तरफ रहती है अगर आप सिंदु के मैदानी नहागों की बात करें तो इनका मैदानी नहाग पे खलका ड़ाल है इसकी तोटल लबाई अगर आप देखेंगे तो इंदिस्तों किलोमेटर आपको मिले दिया नहीं ये जो है एक लंगी नदी है उंदिस् इसी योगी आपके भारत में पढ़ता है योगी राज्य है जम्मु और आपके अलामा इमांचल प्रदेश आप देखेंगे पंजाब और बाकी जो है इसका प्रवाहत फिर्द्र पाकिस्तान में होता है इस प्रेकार से एक नदी सिस्टम के बारे में आपके पढ़ा इसका है यह सब जो है इसकी सहय होतिया है और कमु प्रवाहर होने वाले शेत्र में आपके देखेंगे तो जो गंघम होती है वो भागी रखी से या गंगों के एशियत निकलती हुए अलग भंदा यानिकी देव प्रियाव यानिकी उत्रह क्रत्रहन में पहुतती है और अगर तद्धिवार के बात करें तो खली त्वार से अदर आप जेह तो यह परवजी शेट से मैदानी शेट की तरफ बहना शुरू कर देती है अगर आप गंगा को देखें तो गंगा जो है कई सारे सखेक नदियों से होती हुए जैसे यमुना है धागरा है गंडर है पोसी है अगर इस नदी जो यमुना है अगर आप देखें तो इसका प्रियार है अगर आप घागरा की बात करें गंडर की बात करें तो इससे देखेंगे तो ये जंद्र विय्दक को दो है नेपाग निमालेश से होता है ऐगे देखेंगे तो यह उस्तरी से उतने वल्दे हुए आगे की तरफ बढ़ती है और कभी-कभी ये नदियां बाद पर नगिया ओखिए जिसे काफी दन के हानी होती है जाने कि जो ryinkly yogi चhelm योग में बहुत जाजा वार आती है आग्याय कर आप देखें तो गंगा दो है पूर्ब की तरफ भेर्ब है और पूर्ब की तरफ देखिए तो पशिमंगा की तरफ मोंचती है और इसके बाद जो है ये एक देल साथ कानिमान करती है मैंने आपको बताया देल साथ क्या होता है देल का नदियों के द्वारा बनाया गया त्रिपुजाफार आकरी सिरूती है इसके अलामा आगे देखेंगे तो इसे खागीरती नाम दिया जाता है और ये जो है आगे बढ़ती भी बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है अगर आप देखें तो इसकी लंबाई लगवा 2500 किल्मीटर आपको टाप उनती है या ने जी ये जो नभी है ये लगवा 2500 किल्मीटर एक आ गुर दें करती है आगे अगर आप 3.4 देखेंगे तो इसके डेने सिस्टम को आसानी से समझ पाएंगे। इसके बाद हमारा आंती प्रिवर्टिष्टम है जिसे हम ब्रभभभुत्रा प्रिवर्टिष्टम के नाम से जाते हैं। तो अगर ब्रहपुट्ट की बात करें, ये मांतरों और छेल से निकलती है, जिस प्रकार्ट के सतलर आज से जो है सिंधु नदी है, आगे अगे बढ़ेंगे, तो ये जो है घारत में प्रवेश करती है, और आगे देखीए, तो नाम्था बारवा से होते वे यूटर लेकर अ यहां पर इसे जिवान नदी, इसे दिवान लोईयों के नाम से जाते हैं, ये जो है इसे आताम में मिलती है, अगर तिपत की बात करें, तो यहां पर चोटी-चोटी मात्रा में ये सिर्ट भी इस एरिया में दे जाती है, और आगे देखेंगे, तो ये जो है भारत में यहा ज़्यादा परशाब होती है जादी साथ इसमें बहुत जादा जो है स्टेट की मात्रा होती है और आगे जब यह नजी तीरे-चीरे मैदानी फावक की तरफ गहती है तो देखेंगे उससे इस प्रिकार से देखेंगे तो यह जादा होगी सुपे सबसे बड़े इस व्राइन इसमोन निर्माच करती है और आगे प्रतीक जो रेनी सिजन होता है मांसुन सिजन होता है यह जो है आगे साहर consomm में बागलादेश में बागलाने काभी काम प्रभ्यकृत्र कम ऑन्यों को हम जो है कह सकते हैं कि लाकाष्थ कार्ज्ट्रिग जो है अपने फाली में इकध्धा करतें जाने हैं इस प्रकार दें आपने इस डिली पर ना देूर पर्ड़ कोश्च्र में परेबर सक्रम्ध करने ने अगे वेडियो में अगर कोई जिक्त गइंड तो कॉमेंट के मांतर से जरूर कुषें में हैंकि कि